न शाहरुख बचा पाए, न ही सलमान बचा पाए, न अमिताभ बच्चन और न ही अक्षय कुमार बचा पाए। बड़े बड़े सुपरस्टार भी बॉलीवुड की नैया नहीं बचा पाए। जो बॉलीवुड के बड़े बड़े तुर्रमखा न कर पाए, वो साउथ के सुल्तानों ने कर दिखाया। Tollywood ने बॉलीवुड को घुटनों के बल गिराया। कमाई के मामले में Tollywood नंबर वन पर आया। Tollywood ने बॉलीवुड को नंबर तीन पर खिसकाया। जी, जो बॉलीवुड खुद को फिल्म इंडस्ट्री का सरताज समझता था, जो खुद को राजा दूसरों को रंक समझता था, उस स्वघोषित राजा की सत्ता Tollywood ने उससे छीन ली है। Tollywood ने अपने आगे बॉलीवुड को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। वो कैसे, ये हम आपको समझाते हैं। साउथ इंडिया की फिल्मों का पूरे इंडिया में कितना बोलबाला है, ये तो हम ट्रिपल आर और सुपरस्टार यश की फिल्म के जी एफ चैप्टर टू से देख ही रहे हैं। देश ही नहीं दुनिया भर में साउथ फिल्मों की लोकप्रियता तेजी से बढ़ती जा रही है। ये दोनों ही फिल्में वर्ल्ड वाइड स्तर पर भी लोगों को पसंद आ रही हैं। बॉक्स ऑफिस पर इन फिल्मों ने छप्पर फाड़ कमाई की है। इस साल Tollywood इंडस्ट्री ने कई हिट फिल्में दी हैं और इसी वजह से Tollywood इंडस्ट्री अब देश की टॉप इंडस्ट्री बन गई है। इस साल Tollywood देश की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म इंडस्ट्री बन गई है। इस साल Tollywood इंडस्ट्री कमाई के मामले में नंबर एक पर रही है। अगर बात करें कॉलीवुड इंडस्ट्री की तो इस साल कॉलीवुड दूसरे पायदान पर रही। कॉलीवुड में भी धनुष स्टारर असुरन, कर्णन, मास्टर, जय भीम जैसी बड़ी फिल्में रिलीज हुई, जिसे फैंस ने खूब पसंद किया। वहीं देश की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्री बॉलीवुड इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है। जानकारी के मुताबिक इस साल बॉलीवुड ने करीब सात सौ करोड़ रुपए की कमाई ही की है। बॉलीवुड ने भी इस साल कई हिट फिल्में दी हैं। अक्षय कुमार की फिल्म सूर्यवंशी को भी लोगों ने खूब प्यार दिया था, लेकिन हाल ही में रिलीज हुई फिल्म तिरासी को फैंस ने कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं दिया। दूसरी तरफ Tollywood में ट्रिपल आर ने ग्यारह सौ करोड़ से ज्यादा की कमाई की, तो वहीं के जी एफ चैप्टर टू ने बारह सौ करोड़ से ज्यादा की कमाई की और इसी वजह से साउथ की फिल्मों ने बॉलीवुड की कमर तोड़कर रख दी है। अब ना आमिर की फिल्म चल रही है, ना शाहरुख की, ना अक्षय की और ना ही सलमान खान की। फिल्में चल रही हैं तो बस साउथ के सुल्तान की। ब्यूरो रिपोर्ट, Apna Uttar Pradesh.
अगर आपको ये खबर पसंद आई है तो ऐसी और भी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ सबसे पहले खबरों के नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल बजाना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही खबर को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही साथ इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें।